Gurjar काफ़ी आगे निकल चुके हैं, हमारे विदेश में भी है। मेरा खुद का बेटा जर्मनी में स्टडी कर रहा है।
संस्कृति हमारी जो पुरानी संस्कृति लुप्त हो रही है उसको विकसित करने के लिए अच्छा ये अवसर है और हम सब गुजर भारत के एक जगह मिलके हम बहुत खुश हुए राजस्थान आकर।
जिस हिसाब से अब हमारी स्टडी आगे निकल रही है तो उस हिसाब से गुर्जर आगे नहीं जाएंगे।
भी जो है हमारे साथ में हैं, हिमाचल से गुजर हैं। क्या नाम है भैया आप?
मेरा नाम राजेंद्र कसाना है, मैं बेसिकली हिमाचल से हूँ, डिस्ट्रिक्ट ऊना से, और मेरा अपना स्कूल है पंजाब में अनंतपुर साहब में। सताईस साल से स्कूल रन रन कर रहा हूँ और जहाँ पर इस मेले में आकर मेरे को बड़ा अच्छा लगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिला।
तो मुझे आप एक ये बात बताइए कि जब आप यहाँ आते हैं तो जब आप आप बता रहे हैं कि आप हिमाचल से हैं, तो वहाँ की संस्कृति और यहाँ की संस्कृति क्या गुजरों की सेम है या कुछ डिफरेंस आपको दिखता है यहाँ थोड़ा?
लगभग सेम है, लेकिन थोड़ा सा ऐसा कि हम वेस्टर्न में ढल रहे हैं तो हमारे उधर गुज्जर थोड़ा कम है यहाँ से अकॉर्डिंग, तो इसलिए वहाँ पर हमारा कल्चर थोड़ा थोड़ा लुप्त होता जा रहा है।
नहीं, लुप्त होने वाला नहीं, मैं कह रहा हूँ जब आप यहाँ देखते हैं तो आपको मुझे लगता है कि अपना सा एहसास होता होगा यहाँ।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो तो देखने में बड़ा अच्छा लगता है और उससे मतलब आज हमें सीखने को मिला मिल रहा है, तो हम भी वैसे स्कूल रन कर रहे हैं, हम हमारा हम इस कल्चर को सामने की कोशिश कर रहे हैं।
आपका जब मैं बता जब आप ये कल्चर की जब बात होती है और आप स्कूल भी रन कर रहे हैं, स्कूल आपका कहाँ है?
स्कूल मेरा पंजाब में है, अनंतपुर साहब में। हाँ जी।
अच्छा, पंजाब में स्कूल भी है, बहुत अच्छा। और ये जो सारी चीज़ें जब देखते हैं कि किस तरीके से लोग एजुकेशन की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, तो आप गुजरों को अभी इस समय हाल फिलहाल स्थिति में या आने वाले चार पाँच सालों में कहाँ देखते हैं एजुकेशन में?
गुर्जर काफ़ी आगे निकल चुके हैं, हमारे विदेश में भी है। मेरा खुद का बेटा जर्मनी में स्टडी कर रहा है, तो गुर्जर हर जगह छाए हुए हैं, ये हम कह सकते हैं, राजनीति में भी और बाकी सभी फील्डों में गुर्जर सबसे।
नहीं, मुझे लगता है कि जब हम देखते हैं कि अभी तो है लेकिन पहले थोड़ा एजुकेशन का अभाव था, तो आने वाले पाँच साल में आप कहाँ देखते हैं जब और?
हम इसको इसका आगे देखते हैं कि ये काफ़ी आगे निकल जाएंगे आने वाले टाइम में, जिस हिसाब से अब हमारी स्टडी आगे निकल रही है तो उस हिसाब से गुर्जर आगे नहीं जाएंगे।
तो ये थे मेरे साथ हिमाचल से।
मैं राजस्थान से हूँ और मैं मेवाड़ की धरती से हूँ।
अच्छा, राजस्थान से हैं भैया। आपका शुभ नाम?
मेरा नाम गिरिलाल गुजर है और मैं माँ बलिदानी पन्नादास स्मारक संस्थान जो कमेरी है उसका ससुराल है, वहाँ का मैं अध्यक्ष हूँ।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सर। तो आप कैसे देखते हैं हमारी जो संस्कृति है, ये आपकी ये जो विरासत है गुजरों की, उसको किस तरीके से देखते हैं कि अब जो है वो क्या ये रीबिल्ड हो रही है या फिर कहीं इसको रीबिल्ड करने की और ज़्यादा ज़रूरत है?
अभी मैं इस मेले में प्रथम बार आया हूँ देखने के लिए, क्योंकि आने वाले समय में मेला भरेगा तो हमारे भी पन्नादास जो त्याग और बलिदान दिया है उसकी प्रदर्शनी लगाएंगे अपन यहाँ।
अच्छा,
ये विश्व में ऐसी कोई महिला नहीं थी जिसने अपने बेटा का बलिदान दे करके राजवंश को बचाया था। वो महाराणा प्रताप को जीवित रखा था। वो मेवाड़ की धरती एक मात्र धरती थी जिन्होंने मुगल साम्राज्य को कभी स्वीकार नहीं किया था।
मुगल जो मुगल मुगल जो बादशाह थे उनका आधिपत्य स्वीकार नहीं किया था। आपने वो सुनी होगी पन्याधाय की कहानी, किस तरीके से अपने बेटे चंदन की उन्होंने जो है वो बलिदान दिया था। आ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात कर कर, बहुत बहुत धन्यवाद।
अभी हमने ये देखा यहाँ के जो हमारे राजस्थान की जो थोड़ी वेशभूषा में थोड़ा अंतर है। यहाँ की जो वेशभूषा है, हमारी जो महिला जो पहनती है घाघरा टाइप पहनती है। ये जो ये इधर की जो लेडीज़ है वो चूल्हा पहनती है, हमारे वो घाघरा टाइप पहनती है, चूड़ी ओढ़ती है और पूरा घूंघट निकाल के हमारी वो संस्कृति है। जहाँ जहाँ पे संस्कृति हमारी जो पुरानी संस्कृति लुप्त हो रही है उसको विकसित करने के लिए अच्छा ये अवसर है पूरा भारत के लिए।
ये ये एक मंच है जो विविधता में एकता लाता है। अलग अलग ड्रेसेस हो सकती हैं, अलग अलग सोच हो सकती है, अलग अलग जगह से लोग आ सकते हैं, लेकिन एकता में विविधता कैसे, विविधता में एकता कैसे होती है, ये आपको gurjar मेले में आके मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
बहुत अच्छा बहुत अच्छा मिल रहा है हमारे को देखने के लिए और हम सब गुजर भारत के एक जगह मिल के हम बहुत खुश हुए राजस्थान आकर के भाई ऐसा मेला हर वर्ष हमारे प्रतिवर्ष गुजरों का ऐसा महोत्सव होना चाहिए।
बहुत बिल्कुल होना चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।